Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बाल विकास के पहले मॉक टेस्ट के बारे में। UPTET 2020 की तैयारी कर रहे हैं या और भी राज्य में जो टेट होते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में आपको 30 प्रश्न मिलेंगे। 30 में से जितने भी प्रश्न सही करिएगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो आपकी योग्यता जांचने के लिए है कि आपको बाल मनोविज्ञान कितनी आती है। 30 में से अगर आप 20 प्लस सही कर रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। ये 30 ऐसे प्रश्न हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं, देखते हैं कितने प्रश्न आप सही कर पाते हैं और जितने भी प्रश्न सही करेगा कमेंट करके आपको बताना ही है। पहला प्रश्न हमारा, मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? Stanley Hall, Skinner, Freud, Nunn. तो मनोलैंगिक सिद्धांत विकास का सिद्धांत किसने दिया था बताना है आपको। इसका ऑप्शन सही है ऑप्शन सी, फ्रायड ने दिया था। इन्होंने मनोलैंगिक विकास सिद्धांत की जो है पांच अवस्थाएं बताई थी। कितनी अवस्थाएं बताई थी? पांच अवस्थाएं। कौन कौन सी थी? मुखावस्था, गुदावस्था, लिंग प्रधान अवस्था, अव्यक्तावस्था और जननेंद्रिय अवस्था। इन्होंने लिंग प्रधान अवस्था में बताया था कि जो बालक बालिकाएं होती हैं, बालिका में जो है इलेक्ट्रा ग्रंथि पाई जाती है और जो बालक होता है उसमें ऑडिपस ग्रंथि पाई जाती है। ऑडिपस ग्रंथि की वजह से बालक जो है अपनी माता से प्रेम करता है बचपन में, और बालिका में जो है इलेक्ट्रा ग्रंथि पाई जाती है जिसकी वजह से वो अपने पिता से प्रेम करती है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया जो है अधिगम की प्रक्रिया है, ये किसने कहा है? Woodworth, Ross, Guilford, Nunn. Very very important परिभाषा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या होगा इसका जवाब बताना है आपको। नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की जो प्रोसेस है वो अधिगम की प्रोसेस है। वुडवर्थ ने कहा है, रॉस ने कहा है, गिलफोर्ड ने कहा है, नन ने कहा है। फटाफट जवाब दीजिए इसका। इसका जवाब होगा आपका ऑप्शन ए, वुडवर्थ। पहला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, स्किनर ने पहला प्रयोग किस पर किया था? स्किनर ने क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत दिया था, तो अपने सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए इन्होंने सबसे पहले किस पर प्रयोग किया था? वनमानुष पर, कबूतर पर, बिल्ली पर, चूहे पर। तो बताइए क्या जवाब होगा इसका। देखिए, स्किनर ने सबसे पहले प्रयोग किया था चूहे पर 1938 में और कबूतर पर प्रयोग किया था 1943 में। ठीक है, बिल्ली पर प्रयोग किया था किसने? थॉर्नडाइक ने। वनमानुष पर किसने किया था प्रयोग? कोहलर ने।
अगला प्रश्न देखते हैं क्या है हमारा। लिखा है, कल्पना जितनी अधिक होगी सूझ की क्षमता का विकास भी उतना अधिक होगा। ये किसने कहा है? वर्दीमर, कोहलर, पावलोव, स्किनर। कल्पना जितनी अधिक होगी सूझ की क्षमता का विकास भी उतना अधिक होगा। ये किसने कहा? ये कहा है कोहलर ने। बी ऑप्शन इसका सही होगा। देखिए, अंतर्दृष्टि सिद्धांत से जुड़े हुए हैं कोहलर और इन्होंने अंतर्दृष्टि के सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए वनमानुष पर प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? वनमानुष पर। और वनमानुष का क्या नाम था पता है आपको? सुल्तान नाम था। ये चार प्रश्न हुए हैं और कितने प्रश्न सही होंगे आप जो है लिखते चलिएगा और कमेंट करके आपको बताना ही है। अगला प्रश्न है, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत जो है किसने दिया है? स्पीयरमैन ने, गिलफोर्ड ने, स्किनर ने, रॉस ने। बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत जो है किसने दिया है? बहुत ही आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। किसने दिया है? ये दिया है स्पीयरमैन ने। जी और एस फैक्टर बताए हैं बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत में जी फैक्टर जो होता है वो जनरल फैक्टर यानी सामान्य कारक और एस फैक्टर यानी स्पेशल फैक्टर यानी विशिष्ट कारक होता है। तो ये दो फैक्टर बताए हैं, इसी वजह से बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत जो है स्पीयरमैन ने दिया हुआ है। गिलफोर्ड ने त्रियामी सिद्धांत दिया हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, बुद्धि परीक्षण में एक 16 वर्ष का बच्चा 75 अंक प्राप्त करता है, उसकी मानसिक आयु क्या होगी? 8 वर्ष, 6 वर्ष, 14 वर्ष या 12 वर्ष? तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? आपको अगर आईक्यू का फार्मूला पता होगा तो आसानी से जो है इसका उत्तर निकाल लेंगे। तो बताइए क्या जवाब होगा इसका, थोड़ा सा मैं आपको टाइम दूंगा। देखिए जो इसका जवाब है निकाल लिया होगा शायद आपने, इसका ऑप्शन आपका डी सही है, 12। आईक्यू बराबर क्या होता है? मानसिक आयु, मानसिक आयु निकालनी हमें, और वास्तविक आयु 16 वर्ष है इंटू हंड्रेड, और आईक्यू क्या है? 75 अंक लिया है, तो चार चौको सोलह, पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर। तो इस प्रकार से आप जो है काट पीट कर निकाल लेंगे, 12 वर्ष ही आएगा आपका। अगला है, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है कौशल अर्जन, व्यवहार में परिवर्तन, व्यक्तित्व, व्यक्तिक समायोजन, ज्ञानार्जन। तो सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ होगा व्यवहार में परिमार्जन। प्रश्न है, नकारात्मक प्रेरणा है प्रसन्नता, सुख, संतोष, दंड। नकारात्मक प्रेरणा है क्या होगा? तो ये होगा दंड। नकारात्मक प्रेरणा जो है ये आपका दंड होगा, डी ऑप्शन आपका सही है। प्रसन्नता, सुख और संतोष जो है ये सकारात्मक प्रेरणा है।
अगला है, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? नवीनीकरण, मार्ग अंतरीकरण, विलयन, सहसंबंध। तो क्या होगा? देखिए, जो मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत है वो किसने दिया है? आपको पता होगा मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत जो है मैकडूगल ने दिया है। इन्होंने चौदह मूल प्रवृत्तियां और चौदह संवेगों की बात की है। तो मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन किया जा सकता है मार्ग अंतरीकरण के द्वारा। बी ऑप्शन आपका राइट है। नौ प्रश्न हो चुके हैं, आशा है आप अभी भी जुड़े होंगे मुझसे, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा। देखिए, कमेंट करके आपको बताना है, मैं इतना फोर्स कर रहा हूं तो ज़रूर कमेंट करिएगा, भले ही अंक नहीं कमेंट करिएगा तो ये जरूर कमेंट करिएगा कि वीडियो अच्छा लगा। लिखा है, हास्य मूल प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ संवेग है, आत्महीनता, भूख, आमोद, भय। हास्य मूल प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ संवेग है, तो ये होगा आपका आमोद। क्या होगा? आमोद। देखिए, भय जो है, भय जब होता है तो पलायन की मूल प्रवृत्ति होती है। भय संवेग जो होता है तो पलायन की मूल प्रवृत्ति होती है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला है, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके परीक्षण हेतु किया जाता है? व्यक्तित्व, बुद्धि, सृजनात्मकता, अभिवृद्धि। तो भाटिया बैटरी परीक्षण का प्रयोग बुद्धि मापन हेतु होता है। बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, सीआर थ्योरी जो है किसने दी है? कोहलर ने, चोमस्की ने, नन ने, पावलोव ने। CR theory, conditioned response theory, तो ये किसने दिया हुआ है? ये दिया है पावलोव ने। डी ऑप्शन आपका राइट है। अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, कंडीशनड रिस्पॉन्स थ्योरी जो है ये पावलोव की है। एसआर थ्योरी आपको पता होनी चाहिए किसकी है, थॉर्नडाइक की। आरएस थ्योरी किसकी है? स्किनर की। एसओआर थ्योरी किसकी है? वुडवर्थ की। तो ये चार थ्योरीज आपको एकदम रटी होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का समय है ग्यारह से पंद्रह वर्ष, दो से सात वर्ष, दो से सात वर्ष यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पर कर लीजिए सात से ग्यारह वर्ष और जन्म से दो वर्ष। तो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या होगा? देखिए, जो संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत है उसकी चार अवस्थाएं बताई थी पियाजे महोदय ने। पियाजे स्विट्जरलैंड के निवासी थे। चार अवस्थाएं बताई थी, एक अवस्था पूछी गई औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या होगा, तो ये होगी ग्यारह से पंद्रह वर्ष। चार अवस्थाएं थी, इंद्रिय जनित गामक अवस्था, पहली कौन सी थी? इंद्रिय जनित गामक अवस्था, जिसका समय क्या था? जन्म से दो वर्ष। दूसरी अवस्था थी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जो दो से सात वर्ष की थी। तीसरी थी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो थी आपकी सात से ग्यारह वर्ष की। चौथी थी आपकी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, या कह सकते हैं अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो ग्यारह वर्ष से पंद्रह वर्ष की अवस्था या ग्यारह वर्ष से अधिक की अवस्था कही जाती है। अगला प्रश्न है, किशोरावस्था के आगमन का मुख्य चिन्ह संवेगात्मक विकास में तीव्र परिवर्तन होता है, यह किसने कहा है? कोल एवं ब्रूस, मार्स एवं विंगो, थार्नडाइक या पावलोव ने? तो किसने कहा है किशोरावस्था के आगमन का मुख्य चिन्ह संवेगात्मक विकास में परिवर्तन होता है, यह कहा है कोल एवं ब्रूस ने। थार्नडाइक कहाँ के निवासी थे? अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया है? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत। सीखने के इन्होंने आठ नियम बताए हैं, तीन प्राथमिक और पांच गौण नियम। तीन आपको प्राथमिक नियम हमेशा याद होने चाहिए, कौन कौन से? तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम। पांच नियम आप लोग याद कर लीजिएगा, जब टाइम मिलेगा तो जो है डिटेल से मैं बात करूंगा। अभी तो जो है केवल मॉक टेस्ट पर बात हो रही है। प्रश्न सी ए टी किसने दिया हुआ है? मार्गन व मरे, मुरे कह सकते हैं, लियोपोल्ड बेलक, हार्मन रोसा या मेस्टोन ने। C A T children apperception test, बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण जो है किसने दिया है? फटाफट बताइए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये दिया है लियोपोल्ड बेलक ने। ठीक है, T A T thematic apperception test जो है मार्गन व मुरे ने दिया है, लियोपोल्ड बेलक ने सी ए टी दिया है। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, वाटसन के अनुसार संवेग कैसे होते हैं? जन्मजात, अर्जित, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो वाटसन के अनुसार जो है संवेग कैसे होते हैं? तो ये जन्मजात अर्जित दोनों होते हैं, सी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अहम निर्देशित होता है। आपको पता होना चाहिए जो है फ्रायड महोदय ने व्यक्तित्व को तीन भागों में बांटा है, id, ego, super ego. Id, अहम, पराहम। तो अहम जो है निर्देशित होता है सुख के सिद्धांत के द्वारा, आदर्शवादी सिद्धांत के द्वारा, वास्तविकता सिद्धांत के द्वारा या सामान्य सिद्धांत के द्वारा। देखिए सब थ्योरेटिकल वीडियो बने हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, तो आप वहां से जो है उनको देखिएगा। ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो छूटा हुआ हो, लगभग सभी बना दिए गए हैं वीडियोस। तो अहम जो है यानी ईगो जो है ये वास्तविकता सिद्धांत द्वारा निर्देशित होता है, सुख के सिद्धांत द्वारा जो है इड यानी इदम निर्देशित होता है, आदर्शवादी सिद्धांत द्वारा जो है सुपर ईगो निर्देशित होता है। अगला है, आगमन विधि के जनक हैं गिलीलैंड, रास, फ्रांसिस बेकन या गाल्टन। आगमन विधि के जनक कौन हैं?
तो कौन होंगे? फ्रांसिस गाल्टन है या फ्रांसिस बेकन है या रास है या गिलीलैंड है? तो ये है आपके फ्रांसिस बेकन। मैंने आपको बताया था अभी दो दिन पहले कि आगमन विधि जो है, अगर पर्टिकुलर आगमन विधि आता है और अरस्तु नहीं दिया होता है ऑप्शन में, तो आपको क्या टिक करना होगा? अरस्तु नहीं टिक करना होगा। जब ऑप्शन में अरस्तु है नहीं तो फ्रांसिस बेकन को टिक करना होगा। सी ऑप्शन आपका सही है। आगमन विधि में सबसे पहले उदाहरण बताया जाता है, फिर लास्ट में नियम। ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला है, निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? प्रत्यावहन विधि, तार्किक विधि, पहचान विधि या पुनः सीखना विधि। तो कौन सी विधि होगी बताना है आपको। ये होगी आपकी तार्किक विधि। अगला प्रश्न है, संवाद विधि के जनक हैं डेक्रोली, प्लेटो, हर्बर्ट स्पेंसर या रूसो। संवाद विधि के जनक कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में इसको काफी बार पूछा गया है। संवाद विधि के जनक है प्लेटो। बी ऑप्शन आपका सही है। ब्रेल लिपि के आविष्कारक कौन है? Louis Braille, Ross, Skinner, Rousseau. सभी को पता होगा लुई ब्रेल ने किया था। पहला ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न है, सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, यह कहा है James Drever, Skinner, Crow and Crow, Ross. तो बताना है सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, किसका ये जो है कथन है? ये है क्रो एंड क्रो का। बीसवीं शताब्दी बालकों की शताब्दी है, ये किसने कहा है? क्रो एंड क्रो ने कहा है। अगला प्रश्न है, जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण होता है उद्भवन, उद्भासन, मूल्यांकन या उपक्रम। जी वालस के अनुसार जो है सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण होता है, तो ये होगा आपका उपक्रम। डी ऑप्शन राइट। बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? मास्लो, रायबर्न, रूसो, गार्डनर। देखिए बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है, बहुत बार इस पर बात हो चुकी है, ये दिया है हावर्ड गार्डनर ने। बहुबुद्धि हमें कहाँ मिलती है? गार्डन में मिलती है। प्रश्न है, किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, ये किसने कहा है? Crow and Crow, Skinner, Ross, Adler. किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, ये कहा है किसने? रॉस ने। किशोरों को शैशव यानी छोटे बच्चे रास नहीं आते हैं, इस तरीके से इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, जीवन का स्वर्ण काल और दुखों की अवस्था किस अवस्था को कहा जाता है? शैशवावस्था, बाल्यकाल, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। तो शैशवावस्था जन्म से पाँच या छः वर्ष की अवस्था मानी जाती है, बाल्यकाल छः से बारह वर्ष, किशोरावस्था बारह से अट्ठारह वर्ष। तो जीवन का स्वर्ण काल और दुखों की अवस्था कौन होगा? बिल्कुल सही जवाब किशोरावस्था।
अगला है जीवन का निर्माण काल। फ्रायड ने किस अवस्था को कहा है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था या बाल्यावस्था? जीवन का निर्माण काल किस अवस्था को फ्रायड ने कहा है? तो ये कहा है बाल्यकाल को, बाल्यावस्था को। प्रश्न है, द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म पुस्तक के लेखक कौन है? Skinner, Thorndike, Pavlov, Hull. The behaviour of organism पुस्तक के लेखक कौन हैं? ये हैं स्किनर महोदय, पहला ऑप्शन राइट है। थॉर्नडाइक ने उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत दिया था, पावलोव ने C R theory, condition response theory दिया था, हल ने दिया था, क्या दिया था? प्रणोद का सिद्धांत। अगला है छात्रों में सही व्यवहार के प्रशिक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? पुरस्कार, प्रशंसा, दंड, सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण। तो छात्रों में सही व्यवहार के प्रशिक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? ये आपका सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण। अगर आप क्लास में जाते हैं तो बच्चों के सामने अगर आप अच्छा व्यवहार करेंगे तो वो अच्छा व्यवहार ही सीखेंगे, चाहे वो माता-पिता हो, बड़े भाई बहन हो, कोई भी। अगर बच्चों के सामने अच्छा व्यवहार करेंगे तो वो बच्चे अच्छा व्यवहार ही सीखेंगे। अगला है समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संप्रत्यय को किसने प्रस्तावित किया? कोहलर, कैंडलर, हल, ब्रिक ने। समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संप्रत्यय को किसने प्रस्तावित किया था? ये किया था हल ने। तो इस प्रकार से आज के जो हमारे 30 प्रश्न थे समाप्त होते हैं। जितने भी प्रश्न आपने किए हैं सही कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू फ्रेंड्स, धन्यवाद।